मैं अपने क्रम पर हूँ। यहाँ मैं देख रही हूँ कि महिलाओं की बहुत उपस्थिति है। बहुत कम ऐसे Kavi Sammelan होते हैं जहाँ महिलाओं की इतनी उपस्थिति होती है। तो मैं आप सभी की उपस्थिति को रेखांकित करती हूँ और अपना काव्य पाठ यहाँ से प्रारंभ करती हूँ।
स्वागत है स्वागत है भुवन।
सच मानिए, जीवन में जब भी गर्व करने के क्षण आए तो बस एक ही बात पर गर्व किया कि मैंने सृष्टि पर एक बेटी के रूप में आंखें खोली है।
आ हा हा क्या बात है, बहुत अच्छे, वाह।
और वो परमपिता परमेश्वर मुझे दोबारा इस प्रकृति में जब भी मानव रूप में आंखें खोलने का अवसर दे तो मैं केवल और केवल बेटी होना चाहती हूँ।
आ हा वाह वाह।
इस सौभाग्य को गा के आपको सुनाती हूँ। जितनी भी महिलाएं आप सभी को समर्पित करती हूँ, सुनिएगा।
स्वागत है।
कि सकल कल्याण की घर में तलहेटी नहीं होती।
बहुत अच्छे।
वहां से कल्याण कहीं नहीं जाता जहां बेटियां होती है।
हाँ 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 वाह।
कि सकल कल्याण की घर में तलहेटी नहीं होती, सर्व शुभ लाभ की सूचक श्री ऐठी नहीं होती। हर एक बेटी के अपने भाग्य में होता पिता, लेकिन यहाँ हर एक पिता के भाग्य में बेटी नहीं।
हाँ हाँ वाह वाह। बेटी नहीं, वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छी बात कही, वाह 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 वाह। यहाँ हर एक पिता के भाग्य में बेटी नहीं होती, वाह।
सच बात है कि हर एक पिता के भाग्य में बेटी नहीं होती। जब मैं ये मंच से कई बार पंक्तियां सुनाती हूँ तो मंचों से एक बात कही जाती है कि क्या केवल बेटियों की ही बात होनी चाहिए, क्या ये बेटे बाढ़ में बहकर आए हैं? तर्क की चार पंक्तियां पढ़ती हूँ, अगर आपको लगता है कि मेरा तर्क ठीक ठीक है तो फिर आपके स्नेह की तालियों की कामना करती हूँ। सुनिएगा कि न उनकी आंख यूं फिर झील से रेती हुई होती।
आहा
क्यों बात करनी पड़ती है बेटियों की कि न उनकी आंख यूं फिर झील से रेती हुई होती, न उनमें राक्षसों की भावना बैठी हुई होती, और सिया के अपहरण को कांप जाते हाथ रावण के।
वाह। हुई होती। आहा क्या बात है भुवन, वाह वाह।
सिया के अपहरण को कांप जाते हाथ रावण के, अगर मंदोदरी की कोख से बेटी हुई होती।
अपहरण को। बहुत अच्छा, वाह बढ़िया तर्क, वाह वाह वाह, बहुत अच्छे भुवन, बहुत अच्छे।
बहुत आपने, बहुत बहुत आपने आशीष दिया।
अगर मंदोदरी के अच्छा
इस क्रम की अंतिम चार पंक्तियां पढ़ती हूँ।
हम्म
एक कांड जो अभी देश में बहुत प्रचलित है, श्रद्धा हमारे देश की बेटी, क्यों ऐसा होता है? कविता इशारे की भाषा है। चार पंक्तियां इशारे की पढ़ रही हूँ, एक स्त्री हूँ, कड़वा सच कहने की मैं कोशिश कर रही हूँ, आप सुनकर बताइएगा कि इसमें कितनी सत्यता है।
स्वागत स्वागत है भुवन, स्वागत है भुवन।
चार पंक्तियां पढ़ती हूँ, सुनिएगा। कि तना हो सर पे जब छप्पर, तो सावन क्या बिगाड़ेगा,
हम्म।
तना हो सर पे जब छप्पर तो सावन क्या बिगाड़ेगा, दुपट्टा हो बदन पे जो दुशासन क्या बिगाड़ेगा।
तो सावन क्या बिगाड़े। बहुत अच्छे भुवन।
दूसरी पंक्ति अगर आप तक पहुंची तो निश्चित रूप से चौथी भी आप तक पहुंचेगी, सुनिएगा कि तना हो सर पे जब छप्पर तो सावन क्या बिगाड़ेगा, दुपट्टा हो बदन पे जो दुशासन क्या बिगाड़ेगा।
हाँ।
तुम्हें सौगंध मर्यादा की जो लक्ष्मण ने खींची थी, वो रेखा पार मत करना तो रावण क्या बिगाड़।
हाँ वाह। आहा! तालियां थोड़ी कम थी, बढ़िया बात पड़ी। वाह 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 भुवन बहुत अच्छे। वो रेखा पार मत करना तो रावण क्या बिगाड़ेगा।
वो रेखा पार मत करना तो रावण क्या बिगाड़ेगा।
रावण क्या बिगाड़ेगा। आहा हा, अच्छा है।
ये इशारे में मैंने बात कही और आप तक पहुंची भी। सच मानिए, प्रेम के सिवा मैंने कुछ नहीं जिया, जिया तो केवल प्रेम को जिया है। आदरणीय डॉक्टर साहब ने बताया था कि मीरा की ये धरती है, मैं भी राजस्थान में मेरा जन्म हुआ है। जितना भी पढ़ा, जितना भी जाना, मीरा को जाना और उतनी ही गहनता से प्रेम को जाना। जब माँ की कोख में थी तो माँ से प्रेम किया, माँ ने जन्म दिया, पिता के हाथों में सौंपा तो पिता से प्रेम किया, पिता ने रिश्ते बताए तो रिश्तों से प्रेम किया, बड़ी हुई मित्रता जानी तो मित्रों से प्रेम किया, और बड़ी हुई विवाह के गठबंधन में बंधी तो अपने पति से प्रेम किया, और एक पुत्र को जन्म दिया तो सच मानिए आज मैं उस वात्सल्य प्रेम को जीती हूँ जिसको जीने के लिए उस परमात्मा को भी सृष्टि पर जन्म लेना पड़ता है।
पिता से प्रेम किया, वाह। आहा, से प्रेम किया। आहा वाह वाह,
मैं उस प्रेम को जीती हूँ, उस प्रेम की अभिलाषी हूँ। आपसे भी वही कामना करती हूँ। पीछे जितने भी लोग बैठे हैं जो खामोश हैं, एक बार मुझे तालियां बजाकर बताइए कि आप भी सुन रहे हैं, आवाज मेरी आप तक भी पहुंच रही है। चार पंक्तियों से शुरुआत करती हूँ।
क्या भाषा है भुवन, बहुत अच्छे, क्या बढ़िया।
ये नया साल है कि हर खुशी हर उल्लास मुझ में भी है,
हर खुशी हर उल्लास मुझ में भी,
हर खुशी हर उल्लास मुझ में भी है, एक बेचैनी फिलहाल मुझ में भी है।
मुझ में भी है,
हर खुशी हर उल्लास मुझ में भी है, एक बेचैनी फिलहाल मुझ में भी है। और थोड़ी दृष्टि घुमाकर इधर देखिए, थोड़ी दृष्टि घुमाकर इधर देखिए, देखिए एक नया साल मुझ में भी है, देखिए एक नया साल मुझ में भी है।
मुझ में भी है। वाह,
तो बस ये नया साल आप सभी के लिए मंगलमय हो। राजीव जी कहाँ गए? उन्होंने कहा था कि बड़ा उत्साह का, आनंद का ये कवि सम्मेलन है। आज हमें उन्होंने दिन में जो है लंच पर इनवाइट किया था, हम सभी कवि वहाँ पर गए थे। एक छोटी सी घटना है जो आपसे साझा कर रही हूँ। राजीव जी के घर छाजेड़ जी के घर जब हम पहुंचे, पार्थ भी थे, तो खाना खाने के लिए बैठे।
हम्म।
आदरणीय भाभी जी हमारी जो थी वो भी बैठी। उनके घर में एक नौकर था जो मटर छील रहा था। डॉक्टर साहब सच बात है, सुनिएगा कि वो मटर छील रहा था।
अच्छा।
मैंने कहा ठीक बात है, सब्जी वब्जी बनेगी, खाना वाना खा के जाएंगे। भाभी जी ने तुरंत दूसरे नौकर को पचास रुपए दिए और कहा कि जाओ इसके लिए गुटखा ले आओ। मैंने कहा क्या गजब के गुजराती लोग हैं, नौकर के गुटके तक का ध्यान रखते हैं। मैंने भाभी जी से कहा कि भाभी जी बहुत बहुत बधाई, बहुत अच्छा लगा कि आप नौकर के गुटके तक का भी ध्यान रखती हैं। तो तुरंत हमारी रेणु भाभी बोली, बोले मोहिनी जी ये गुटके वुटके के ध्यान की बात नहीं है, अगर मैंने इसे पचास रुपए का गुटखा नहीं खिलाया तो ये पाँच सौ रुपए की मटर खा जाएगा। तो मैं जानती हूँ कि मैं कैसे गुजरातियों को कविता सुना रही हूँ।
ये अच्छा है।
एक बार ताली वाली बजा के बता दीजिए कि आप वो पाँच सौ रुपए वाले नहीं हैं। मैं कुछ पदों को गाने का प्रयास करती हूँ। यहाँ हास्य का वैसे बहुत माहौल है, लेकिन मेरा मन है कि कुछ पद आपसे जुड़े, विसंगतियों को पदों में ढाला है जो आप तक पहुंचाती हूँ, सुनिएगा।
स्वागत है, पढ़िए।
कि हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे, हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे। ये तब तक सुनाऊंगी जब तक सबने ताली नहीं बजाई है। हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे। एक मीरा थी प्यार के खातिर पिया जहर का प्याला, एक मीरा थी प्यार के खातिर पिया जहर का प्याला, आज की मीरा मदिरा पीकर गाती है उल्लाला। हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे। ये जो पीछे मैं देख रही हूँ आदरणीय, आप वीडियो बनाकर करेंगे क्या? अच्छा, आप अभी तो वीडियो बनाएंगे और घर जाके केवल पूरा जूम करने में टाइम निकाल देंगे। अभी अभी सुन लीजिए, दो पंक्ति आपके नाम करती, सुनिए कि डीपी जिसकी देख देख कर होते रहे निहाल, डीपी जिसकी देख देख कर होते रहे निहाल, जिसको सोलह साल की समझा निकली सत्तर साल, हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे। राजीव जी ने भी तालियां बजाई है, सर अनुभव बोलता है, सच बात है, अनुभव बोलता है। दो पंक्तियां यहां से राजनीति की बात हुई, पार्थ ने अपनी दृष्टि से बताया उत्तर प्रदेश का चुनाव, और मेरी ये दो पंक्तियां सुनिएगा।
हाँ भुवन।
कि रंग उड़ा यूपी में ऐसा सागर बन गया पोखर, रंग उड़ा यूपी में ऐसा सागर बन गया पोखर, उसमें साइकिल को ले डूबा बाबा का बुलडोजर। हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे, हो गई हो गई। आप राजनीति के यहाँ लोग बैठे हैं, मुझे सच में राजनीति समझ में नहीं आती, जितनी आती है दो पंक्तियों में समर्पित करती हूँ, सुनिएगा।
हम्म।
हमारी मध्य प्रदेश की विशेष रूप से नहीं आती, सुने कि समझ नहीं आता है हमको राजनीति का फंडा, समझ नहीं आता है हमको राजनीति का फंडा, एक रात में दिलवा दे ये मुर्गे से भी अंडा। हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे, हो गई हो गई रे बावरिया। सच बोल रहे थे पार्थ कि आप आनंद तो पूरा लेते हो पर ताली नहीं बजाते हो। मैं समय समय पर याद दिलाती रहूंगी कि देखने से अधिक ताली भी बजानी है। सुनिएगा कि हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे, आजादी के बाद हुआ है पहली बार अजूबा, आजादी के बाद हुआ है पहली बार अजूबा, योगी से महबूब पिटे और मोदी से महबूबा। हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे, हो गई हो गई रे बावरिया दुनिया हो गई रे।
अच्छा ये अच्छा था। महबूब
भजन समाप्त, तालियां बजाइए।
बहुत अच्छे, वाह।